नमस्कार साथियों, आइए हम लोग पढ़ते हैं भारतीय शासन एवं राज्य व्यवस्था, INDIAN POLITY and governance system, जो कि राज्य लोक सेवा आयोग एवं संघ लोक सेवा आयोग से संबंधित जो भी परीक्षाएँ आयोजित किया जाता है एवं अन्य भी सभी वनडे एग्जामिनेशन के लिए महत्वपूर्ण होता है। आइए चर्चा करते हैं। <clears throat> आज हम लोग इस राज्य व्यवस्था यानी POLITY का बिल्कुल शुरू से अध्ययन करेंगे और हम लोग का आज का जो टॉपिक होगा वह होगा प्रस्तावना। ठीक है, क्या है इस पर चर्चा किया जाए। देखिए, भारतीय संविधान की प्रस्तावना, इसमें हम लोग देखेंगे कि संविधान का प्रस्तावना क्या है, संविधान का स्रोत क्या है, भारतीय राज्य की प्रकृति क्या है और भारतीय राज्य के उद्देश्य क्या है। आज हम लोग देखेंगे कि भारतीय राज्य, भारतीय संविधान की प्रस्तावना क्या है, संविधान का स्रोत क्या है, भारतीय राज्य की प्रकृति क्या है, भारतीय राज्य के उद्देश्य क्या है। ठीक है, इससे संबंधित जानकारी आज रखेंगे। ये जो दिख रहा है आपको प्रीमेम्बल, जो आपको प्रीमेबल दिख रहा है, सॉरी, प्रस्तावना जो आपको दिख रहा है, कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया का प्रस्तावना कहता है be the people of India, यहीं से शुरू होती है, be the people of India से, हम भारत के लोग से। ठीक है, जिसमें न्याय की बात किया गया है, जस्टिस की बात किया गया है, सोशल, इकोनॉमिक एंड पॉलिटिकल, स्वतंत्रता की बात किया गया है, thought, expression, belief, faith and worship. तो इस प्रकार इसके बारे में थोड़ा सा हम लोग जानने का प्रयास करते हैं। क्या है, देखिए, भारतीय संविधान की प्रस्तावना एक संक्षिप्त परिचयात्मक कथन है जो संविधान के मार्गदर्शक उद्देश्य, सिद्धांतों और दर्शन को निर्धारित करता है। भारतीय संविधान का प्रस्तावना, भारतीय संविधान का प्रस्तावना एक संक्षिप्त परिचयात्मक कथन है जो संविधान के मार्गदर्शक उद्देश्य, सिद्धांतों और दर्शन को निर्धारित करता है। प्रस्तावना निम्नलिखित के बारे में जानकारी देता है, जैसे क्या कि संविधान का स्रोत क्या है, ये प्रस्तावना से हमको जानकारी मिलता है। ठीक है, संविधान के प्रस्तावना से हमको जानकारी मिलता है कि संविधान का स्रोत क्या है, भारतीय राज्य की प्रकृति क्या है, राज्य निदेश की प्रकृति क्या है, इसके उद्देश्यों का विवरण और इसके अपनाए जाने की तिथि के बारे में प्रस्तावना हमें बताता है। वस्तुतः भारतीय प्रस्तावना में हम जानते हैं we the people of India, यानी हम भारत के लोग शब्द से शुरू है। भारत को एक संपूर्ण प्रभुत्व संपन्न समाजवादी पंथ निरपेक्ष लोकतंत्रात्मक गणराज्य बनाने तथा उसके समस्त नागरिकों को निम्नलिखित सुरक्षा प्रदान करने के लिए सत्यनिष्ठा से संकल्प लेते हैं। यह प्रस्तावना में लिखा गया है। हम भारत के लोग, इसमें जो समाजवादी, अखंडता, पंथ निरपेक्ष जैसे शब्द बयालीसवें संविधान संशोधन अधिनियम 1976 के द्वारा जोड़ा गया था। ठीक है, हमारे प्रस्तावना में जो न्याय की बात किया गया है, सामाजिक, आर्थिक और राजनीतिक विचार की बात किया गया है, अभिव्यक्ति की बात किया गया है, विश्वास की बात किया गया है, आस्था की बात किया गया है, उपासना की स्वतंत्रता की बात किया गया है हमारे प्रस्तावना में। स्थिति और अवसर की समानता की बात किया गया है हमारे प्रस्तावना में, और उन सभी के बीच प्रचार करना भी बात किया गया है। व्यक्ति की गरिमा, व्यक्ति की गरिमा और राष्ट्र की एकता और अखंडता का आश्वासन देने वाली बंधुता की बात किया गया है प्रस्तावना में। इसमें लिखा गया है कि आज दिनांक 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को अपनी संविधान सभा में संविधान को अंगीकृत, अधिनियमित और आत्मसमर्पित करता करते हैं। ये प्रस्तावना में लिखा गया है। ठीक है, न्याय, विश्वास, व्यक्ति की गरिमा, अवसर की समानता, जो आगे आप संविधान में पढ़ते हैं चीजों को, चाहे मौलिक अधिकार के माध्यम से, चाहे राज्य के नीति निर्देशक तत्व के माध्यम से, तो ये सब प्रस्तावना में बताया गया। ये तो हो गया प्रस्तावना के परिचय के बारे में। आपको पता है कि के एम मुंशी ने प्रस्तावना को संविधान का जन्म कुंडली कहा है।
डॉक्टर भीमराव अंबेडकर ने इसे बहुत अच्छा पत्र के रूप में बताया, ठीक है। तो ऐसे तमाम सारे विचारक भी हैं जो प्रस्तावना पे अपनी बात रखते हैं। अब हम लोग बात करेंगे कि प्रस्तावना में जो तमाम सारे बातें किया गया है, संप्रभु, लोकतंत्रात्मक, इसमें जो कुछ प्रमुख शब्द है उसकी प्रकृति क्या है। राज्य यानी कि देश। जैसे आप जानेंगे कि हमारे प्रस्तावना में संप्रभु की बात किया गया है। हमारे प्रस्तावना में संप्रभु की बात किया गया है। क्या होता है संप्रभु? यानी कि भारत आंतरिक और बाह्य रूप से संप्रभु है। इसका मतलब क्या? इसका मतलब बाहरी रूप से किसी भी विदेशी शक्ति के नियंत्रण से मुक्त है और आंतरिक रूप से इसकी एक स्वतंत्र सरकार है जो सीधे लोगों द्वारा चुनी जाती है और लोगों पर शासन करने वाले कानून बनाती है। कोई भी बाहरी शक्ति भारत सरकार को निर्देश, निर्देशित नहीं कर सकता है, इसलिए भारत संप्रभु है। यहाँ की जनता का ही निर्णय प्रमुख है। भारत के प्रस्तावना में आपने देखा समाजवादी शब्द, समाजवाद जो बयालीसवें संविधान संशोधन 1976 के माध्यम से जोड़ा गया है। समाजवाद क्या है? एक आर्थिक दर्शन है जहां उत्पादन और वितरण के साधनों पर राज्य का स्वामित्व होता है। राज्य यानी कि वहां का जो सरकार है उसका स्वामित्व होता है। भारत ने मिश्रित अर्थव्यवस्था को अपनाया है जहां राज्य के अलावा निजी उत्पादन भी होगा। एक सामाजिक दर्शन के रूप में समाजवाद सामाजिक समानता पर अधिक जोर देता है। ये बात आप जानते हैं, ये बात आप समझ रहे हैं। इसके साथ साथ हमारे प्रस्तावना में धर्मनिरपेक्षता की बात किया जाता है। इसके साथ साथ हमारे प्रस्तावना में धर्मनिरपेक्षता क्या है? देखिए, धर्मनिरपेक्षता प्रस्तावना में उल्लिखित धर्मनिरपेक्षता की विशेषता यह है कि राज्य का अपना कोई धर्म नहीं होगा और सभी व्यक्तियों को अंतरात्मा की स्वतंत्रता और अपनी पसंद के धर्म को मानने, उसका पालन करने और प्रचार करने का समान अधिकार होगा। ठीक है। इसके साथ साथ हमारे प्रस्तावना में लोकतांत्रिक की बात किया गया है, लोकतंत्र की बात किया गया है। ये क्या है? देखिए, यह दर्शाता है कि संविधान ने सरकार का ऐसा स्वरूप स्थापित किया है जो लोगों की इच्छा से अपना अधिकार प्राप्त करता है। शासक लोगों द्वारा चुने जाते हैं और उनके प्रति उत्तरदायी होते हैं। यह लोकतंत्र की बात किया गया है। हमारे प्रस्तावना में गणतंत्र की बात किया गया है, यानी हमारे प्रस्तावना में गणतंत्र यानी कि गणराज्य का भी बात किया गया है।
देखिए, गणतंत्र यानी राजतंत्र की विपरीत, जिसमें राज्य के मुखिया को जीवन भर के लिए या जब तक वह सिंहासन से त्याग न दे वंशानुगत आधार पर नियुक्त किया जाता था, ऐसा नहीं है। एक लोकतांत्रिक गणराज्य एक ऐसी इकाई है जिसमें राज्य के मुखिया को प्रत्यक्ष या अप्रत्यक्ष रूप से एक निश्चित कार्यकाल के लिए चुना जाता है और भारत के राष्ट्रपति को पांच साल की अवधि के लिए निर्वाचित निर्वाचित मंडल द्वारा चुना जाता है और भारत के राष्ट्रपति का पद वंशानुगत नहीं है, इसलिए भारत एक गणराज्य है। ठीक है, जबकि ब्रिटेन में ऐसा नहीं है। ये रहा प्रस्तावना के बारे में, जो बहुत महत्वपूर्ण है। जब हम प्रस्तावना से आगे बढ़ते हैं तो हमारे संविधान का भाग एक शुरू होता है, जैसा कि 22 भाग है। भाग एक में बताया गया है संघ और उसका राज्य क्षेत्र। भाग एक में बताया गया है, भाग एक में बताया गया है संघ और उसका राज्य क्षेत्र, जो कि आर्टिकल एक से चार तक है। विषय सूची में आप देखेंगे आर्टिकल एक बताता है संघ का नाम और क्षेत्र, क्योंकि भारत का नाम क्या है, राज्यों का संघ है। संवैधानिक दृष्टि से आप देखेंगे भारत राज्यों का संघ है। ठीक, अनुच्छेद दो में नए राज्यों का प्रवेश या स्थापना, नए राज्य जो है उसके प्रवेश, कोई नया राज्य है जैसे सिक्किम है, ठीक है, तो ऐसे राज्यों का प्रवेश कराया गया था, ये स्थापना अनुच्छेद दो में है। अनुच्छेद तीन में नए राज्यों का गठन, कैसे राज्यों का गठन किया जाएगा तथा विद्यमान राज्यों के क्षेत्रों, सीमाओं या नामों में परिवर्तन। भारत के मान लीजिए अट्ठाईस राज्य है, किसी राज्य के सीमा में नाम में परिवर्तन करना है, राज्य के सीमा में गठन करना है, तो ये आर्टिकल तीन में है। अच्छा, ये पूरी विधि जो है अनुच्छेद तीन सौ अड़सठ के तहत संशोधन नहीं माना जा, माना जाता है। इसके तहत राष्ट्रपति के पास एक, राष्ट्रपति की पूर्वानुमति से संसद में एक विधेयक पेश किया जाता है, उसी के माध्यम से पूरी कार्यप्रणाली होती है। ठीक है, इसी प्रकार अनुच्छेद चार में आप देखेंगे कि जो ऊपर जो बताए गए चीज है इसी के बारे में वर्णन जो है अनुच्छेद चार भी करता है कि संसद के पास ये शक्ति है, ठीक है, जो आर्टिकल तीन सौ अड़सठ से संबंधित नहीं माने जाएंगे। तो ऐसे जो तमाम प्रकार की विचारधाराएं हैं यहाँ से जुड़े हुए हैं। अनुच्छेद एक कहता है कि संघ का नाम और क्षेत्र जो है, अर्थात इंडिया भारत राज्यों का एक संघ होगा, जैसा कि आपको हम बताए हैं। राज्य और उसके क्षेत्र प्रथम अनुसूची में निर्दिष्ट हैं। भारत के क्षेत्र में निम्नलिखित शामिल होंगे, जैसे राज्य का क्षेत्र और प्रथम अनुसूची में जो संघ राज्य क्षेत्र हैं और ऐसे अन्य क्षेत्र जो अर्जित किए जाएं, ये भी शामिल हैं उसमें। ठीक है, अनुच्छेद दो आपको हमने बताया, ठीक है, कि जो संसद के विधि द्वारा जो भी है, जैसे आपने देखा कि सिक्किम को शामिल किया गया है, ठीक है। इसी प्रकार आप देखेंगे कि हाँ, ये बात और आपको जानने की जरूरत है कि इसे अनुच्छेद तीन सौ अड़सठ संशोधन नहीं माना जा सकता है, ठीक है। इसी प्रकार अनुच्छेद तीन, अनुच्छेद तीन में आपको हमने बताया कि नए राज्यों के गठन के बारे में है, ठीक है, सीमाओं के बारे में है। इसमें क्या किसी राज्य का क्षेत्रफल बढ़ाया जा सकता है, किसी राज्य का क्षेत्रफल कम किया जा सकता है, और किसी राज्य की सीमाओं में परिवर्तित करना, किसी राज्य का नाम बदलना, ये सब आर्टिकल थ्री में शामिल है, ठीक है। लेकिन एक बात जो नोटिस करने वाली है, जो बहुत ही महत्वपूर्ण है, इस प्रकार के चाहे आर्टिकल दो हो, आर्टिकल थ्री हो, इस प्रकार के किसी भी प्रयोजन के लिए राष्ट्रपति की सिफारिश के बिना संसद के किसी भी सदन में प्रस्तुत नहीं किया जा सकता। यानी कहने का तात्पर्य यह है कि ऐसे प्रयोजन के लिए सबसे पहले आपको राष्ट्रपति के पास एक विधेयक यानी एक प्रारूप भेजना पड़ेगा, एक प्रारूप आपको भेजना पड़ेगा, फिर उसके बाद आप संसद में उसको प्रस्तुत कर सकते हैं, ठीक है। इसके साथ साथ राष्ट्रपति चाहे तो उस विधेयक को उस राज्य के विधानमंडल के पास भी भिजवा सकता है, परंतु इसमें विधानमंडल के पास एक सीमित शक्ति और सीमित दायरा दिया गया है, ठीक है। तो ये रहा राज्य के बारे में। अब इससे नेक्स्ट हम लोग नेक्स्ट क्लास में चर्चा करेंगे कि संघ राज्य क्षेत्र के बारे में और जो अन्य चीज़ें हैं, कैसे राज्यों का निर्माण हुआ है, तमाम प्रकार के राज्य कैसे जुड़े हैं, ठीक है। जय हिंद साथियों।